एक पायलट जिसे लोगों की जान बचानी पड़ी महंगी, गलती किसी और की और भरपाई करेगा पायलट। रकम इतनी भारी कि जिंदगी भर निकल जाए उसे चुकाने में। उसी पायलट को अगर उस मदद की भारी कीमत चुकानी पड़े तो क्या वो अगली बार से मदद के लिए कदम बढ़ा पाएंगे? दरअसल ये खबर है मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर की। हुआ यूं कि कप्तान माजिद अख्तर और उनके साथी पायलट्स कोविड महामारी के दौरान कोविड-19 के मरीजों के सैंपल्स और कुछ दवाई ले जा रहे थे। तभी ग्वालियर एयरपोर्ट पे प्लेन लैंड करते समय रनवे पर एक अरेस्टर बैरियर से टक्कर होने की वजह से दुर्घटनाग्रस्त हो गया। राज्य सरकार ने इसी वजह से कप्तान माजिद अख्तर पर 85 करोड़ का जुर्माना ठोक दिया। साथ ही DGCA, जो कि नागर विमानन महानिदेशालय है, ने कप्तान का फ्लाइंग लाइसेंस 1 साल के लिए निलंबित कर दिया है। हैरान करने वाली बात तो ये है कि उस विमान का इंश्योरेंस नहीं था, फिर भी उसे उड़ने की इजाज़त दी गई। कप्तान माजिद, जिन्हें फ्लाइंग में 27 साल का अनुभव है, उन्होंने अपने बचाव में ये कहा है कि मैं नहीं जानता था कि रनवे पर एक बैरियर है। मुझे हवाई यातायात नियंत्रक ने इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी थी। उन्होंने इस बात की भी जांच होने की मांग की है कि प्लेन के इंश्योरेंस की जांच की जिम्मेदारी किसकी थी और नियमों के अनुसार अगर प्लेन इंश्योर्ड नहीं था तो इसे कैसे उड़ने की अनुमति दी गई। आपको बता दें कि दुर्घटनाग्रस्त विमान में बैठे pilot Majid Akhtar, को पायलट शिव जायसवाल और नायब तहसीलदार दिलीप द्विवेदी मामूली चोटों के साथ सुरक्षित हैं। और राज्य सरकार ने अपनी चार्जशीट में बताया कि प्लेन की कीमत 60 करोड़ थी और बाकी के 25 करोड़ अन्य प्राइवेट प्लेन को किराए पर लेने का खर्चा है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक सरकार खुद इस विमान की भरपाई कर लेती अगर उनके पास इसका उचित इंश्योरेंस होता तो। विमान दुर्घटना जांच ब्यूरो इस समय मामले की जांच कर रहा है और राज्य सरकार ने इंश्योरेंस वाली बात पर चुप्पी साधी हुई है। ब्यूरो रिपोर्ट, CRIME Tak.